हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है smile with taste पर। आज की हम रेसिपी स्पेशली लेकर आए हैं छोटे बच्चों के लिए। ये डिश हम बनाने वाले हैं छोटे बच्चों की हेल्थ और उनकी ग्रोथ को ध्यान में रखते हुए, जिसके लिए यहाँ पे हमने 50-50 ग्राम धोआ मूंग और sabutdana लिया है और उन्हें हमने अच्छे से वॉश करके पानी को ड्रेन कर दिया है। अब एक साफ़ कपड़े से हम हमारे साबूदाने को और moong dal को अच्छे से पूछ लेंगे और इन्हें हम 10 मिनट के लिए सूखने के लिए रख देंगे। आप चाहें तो इन्हें 10 मिनट के लिए पंखे में भी रख सकते हैं। हमारी moong dal और sabutdana सूख गया है। चलिए गैस पे हम पैन रखेंगे और इन्हें हमें ड्राई रोस्ट करना है। दाल और साबूदाने को एक साथ लीजिएगा, नहीं तो sabutdana धुलने के बाद आपस में चिपकने लगेगा। इसलिए हमने वॉश करने के बाद दोनों को मिक्स कर दिया है, जिससे ये गैस पर अब आपस में नहीं चिपकेगा और खिला खिला बना रहेगा। हमें स्लो टू मीडियम गैस करते हुए इन्हें अच्छे से ड्राई रोस्ट करना है और जब ये अपना कलर बदलने लगेगा हम गैस बंद कर देंगे। आप देख सकते हैं धीरे धीरे हमारी दाल ने कलर चेंज करना स्टार्ट कर दिया है। ये रेसिपी छोटे बच्चों के लिए काफ़ी हेल्दी रेसिपी है। आप इसे स्टोर करके भी काफ़ी दिन तक रख सकते हैं। हमारी दाल ने कलर बदल लिया है। अब हम गैस बंद करके थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तो आप देख सकते हैं हमारा साबूदाने का जो दाना है वो कितना टाइट हो गया है। अब हमें इन्हें मिक्सी जार में डाल देना है और हम इनका एक पाउडर तैयार कर लेंगे। इस पाउडर को हम आराम से स्टोर करके रख सकते हैं क्योंकि ये वॉश होने के बाद ड्राई रोस्ट होके बना है और आप जितना चाहें उतना पाउडर यहाँ पे ले सकते हैं। मैंने इसे टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है और मैं एक पार्ट अपने पाउडर का लेने वाली हूँ। उसके लिए मैंने पैन में दो चम्मच घी डाल के गरम कर लिया है। जब हमारा घी गरम हो जाएगा तो इसमें हम हमारा ये पाउडर डाल देंगे। मूंग की दाल और साबूदाने से बना हुआ ये एक सेरेलेक्स की तरह है बच्चों के लिए, जिसे आप घर में ईज़िली बना सकते हैं। अब हम इसे घी के साथ रोस्ट करेंगे। हमें इसे स्लो टू मीडियम गैस पे रोस्ट करना है और जब ये कलर चेंज करने लगेगा तो हम गैस को बिल्कुल स्लो कर देंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर इसे भूनते हुए हमारे साबूदाने और मूंग की दाल का आ गया है। अब यहाँ पे मिक्स करने वाले हैं दूध। दूध हमने लिया है, जितना हमने पाउडर लिया था उसका चार गुना दूध हम यहाँ पे हमारे इस पेस्ट में डाल देंगे और इसे हम अच्छे से चलाते हुए हमें मिक्स करना है। हमें इसे कंटिन्यूसली चलाते रहना है जिससे इसमें लम्स ना पड़े।
आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा एक स्मूथ पेस्ट तैयार है और धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज होने लगा है और इसमें बॉईल भी आ गया है। अब हम यहाँ पे शुगर ऐड करने वाले हैं। चीनी हम उतनी लेंगे जितना हमने पाउडर लिया था, उसी कटोरी के नाप से मैंने यहाँ पे चीनी ली है। एक कटोरी चीनी यहाँ पे हमने डाल दी है और हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये डिश हम छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसलिए हमें ध्यान रखना है कि हमें इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। छोटे बच्चे जितने अच्छे से लिक्विड फॉर्म में कोई चीज़ डाइजेस्ट कर पाते हैं, किसी चीज़ को खा पाते हैं, उतना सॉलिड फॉर्म में नहीं खा पाते, तो इसलिए मैंने इसे पतला ही रखा है। और जब अब इसमें एक बॉईल आ जाएगा तो मैं हमारी गैस को बंद कर दूँगी। आप मौसम के अकॉर्डिंग और अपने बच्चे के टेस्ट के अकॉर्डिंग चाहें तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स का पाउडर भी डाल सकते हैं, पर मौसम अभी गर्म है इसलिए मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स का यूज़ अभी नहीं किया है। आप अपने बच्चे की ईटिंग हैबिट के अकॉर्डिंग एक या दो चम्मच भी इसे बना सकते हैं और इसे आप इजीली स्टोर करके रख दीजिएगा। आप देख सकते हैं हमारी डिश का कलर कितना अच्छा आ रहा है। काफ़ी हेल्दी रहता है छोटे बच्चों को sabutdana और moong dal खिलाना और एक homemadecerelac की तरह हमारा ये फूड काम करता है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा।